सुनो कविता कविता पढ़ने और सुनने में बहुत अंतर होता है और ये अंतर तब समझ में आता है जब आप कविता पढ़ नहीं रहे होते, सुन रहे होते भाव, परस्थिती, रंग, मनस्थिती जो भी शब्दों में ढला है, जब आवास का स्पर्श पा जाता है तो जीवन्थ हो जाता है जिन्दा हो जाती है कविता, आवास के छूने से सुनो कविता में, फिर एक पहतरीन कविता आपके लिए प्रीता जी के आवाज में मैंने दूर तक फैली रेत को न दिखा, तुमने हवा की खीचे लकीरों को लहरे हम एक ही बात कह रहे थे, शब्द पदल पदल कर माथे पर लिखे भूगोल में, बर्फ के पहार थे और तड़की हुए खेत भी दो थ्रोप साफ थे, एक तुमने देखा, एक मैंने हम एक ही जमीन पर खड़े थे, जगे पदल पदल कर हथेलियों में ढूरते हुए, अपना अपना वक्त ना यकीन तुम्हे था, ना मुझे कुछ था जो हथेलियों में दिखता था, पर हाथ में नहीं था एक कल तुम्हारा था, एक मेरा, कल पदल पदल कर समझा हमने पैरों की छाप में दिखती थी यात्रा, कुछ छोड़ा आये थे दूर कहीं, दूर तक जाने को कुछ था जो नहीं था, जिसे खोज रहे थे, एक पीछे छोड़ा हुआ सच, एक सच जो अभी मिला गहीं, हम सच बदल पदल कर देख रहे थे हम एक जमीन पर खड़े थे, एक आस्मान को ताकते हुए, एक सी बेचेनी के साथ चुप थे हम नहीं बदल रहे थे एक दूजे को, शब्द पाला बदल रहे थे, हर बार, बार बार